इस्रेल से इंडिया फ्लाइंग टाक्सी आने वाली है जो इंडिया में ट्रावल में रेविलुशन लेकर आ सकता है इस्रेल में फ्लाइंग टाक्सी की सारी टेस्ट सेक्सेस्फल रही हैं इसे डेजर्ट से लेकर घाटियों के बीच उड़ा कर टेस्ट किया गया प्रोजेक्ट पर अब तक 16 लाग डॉलर्स खर्च हुए है फ्लाइंग टाक्सी पैसंजर्स को लेकर एक जगा से दूसरी जगा पहुंचाएगी ये टाक्सी एक बार उडान भरने के बाद दो पैसंजर्स के साथ 160 किलोमीटर की दूरी तै कर सकती है इसके साथ ही 220 किलोग्राम का सामान भी ले जा सकती है फ्लाइंग टाक्सी किसी भी बॉर्ड या शिप से भी आसानी से ओपरेट की जा सकेगी इसकी एक और खास बात ये है कि फ्लाइंग टाक्सी राद के वक्त भी आसानी से टेक ओफ और लैंडिंग कर सकेगी वहीं फ्लाइंग टाक्सी के रास्ते में कोई औबजेक्ट या परिंदा आता है तो या आसानी से उसे हटा भी सकती है इससे लंबे ट्राफिक जाम्स की परिशानी खत्म होगी इस्वेल ने इस और्टोनॉमस जोन को इंसानों और सामानों के लिए डिजाइन किया है इस तरहा कि ये पहली टेस्ट उडान है वहीं उबर भी फ्लाइंग टाक्सी की सर्विसे शुरू करने की तयारी में है और इसे इंडिया के मुंबई, टेली और बैंकलूरू में शुरू किया जा सकता है